Facilitation centres for postal ballots, डाक मतपत्र हेतु सुविधा केंद्र। डिस्क्लेमर, यह Training मटेरियल केवल election officials की Training के लिए है। इसे भारत निर्वाचन आयोग की गाइडलाइन के रूप में मान्य न किया जावे। किसी भी तरह की संशय की स्थिति में भारत निर्वाचन आयोग की गाइडलाइन, रूल्स, लॉज को ही मान्य किया जावे। लर्निंग आउटकम्स, इस एजुकेशनल वीडियो को पढ़ने के बाद participants conduction of election rule 1961 के रूल 18 ए को समझ सकेंगे। वो यह एक्सप्लेन कर सकेंगे कि फैसिलिटेशन सेंटर में किस तरह के अरेंजमेंट्स करने हैं और उसके वर्किंग का टाइम और ड्यूरेशन क्या रहेगा। पोलिंग ऑफिसर्स की ड्यूटीज और रोल्स को समझ सकेंगे। Postal Ballot को किस तरह से कलेक्ट करना है जान सकेंगे। Postal Ballot के संबंध में कमीशन के इंस्ट्रक्शन को समझ सकेंगे और postal voting at facilitation centre से संबंधित डिफरेंट प्रोफार्मास और फॉर्मेट से फैमिलराइज हो सकेंगे। Rule 18 A of conduction of election rule 1961 कहता है कि निर्वाचन ड्यूटी पर तैनात निर्वाचक सुविधा केंद्र पर वोट डालेंगे। ऐसे निर्वाचकों को Postal Ballot प्राप्त करना होगा, उस पर अपना मत अंकित करना होगा और उसे रिटर्निंग अधिकारी द्वारा निर्दिष्ट सुविधा केंद्र पर वापस करना होगा। Postal Ballot जारी किए जाने वाले व्यक्तियों का डेटाबेस पहले से ही तैयार किया जाएगा। होमगार्ड सहित पुलिस पर्सनल के मामले में पुलिस अधीक्षक Postal Ballot की सुविधा से संबंधित सभी गतिविधियों के समन्वय के लिए एक नोडल अधिकारी नियुक्त करेंगे। पुलिस अधिकारियों द्वारा विशिष्ट निर्वाचन संबंधी कर्तव्यों पर नियुक्त ड्राइवरों, कंडक्टरों, क्लीनरों और अन्य व्यक्तियों के मामले में नोडल अधिकारी उनके लिए भी Postal Ballot सुविधाओं का समन्वय करेंगे। जिन व्यक्तियों को Postal Ballot इशू किया जा सकता है वो हैं हर वो व्यक्ति जो Election ड्यूटी में एंगेज्ड है, DEO, deputy DEO, RO, ARO, polling parties, sector officers, polling agents, micro observers, security personnel, driver, conductor, cleaner आदि। निर्वाचन ड्यूटी पर तैनात सभी निर्वाचक अपना मत सुविधा केंद्रों पर ही डालेंगे, किसी अन्य माध्यम से नहीं। मतदान पूरी तरह पारदर्शी तरीके से कराया जाएगा।
जिला निर्वाचन अधिकारी सुविधा केंद्र स्थापित करने के लिए रिटर्निंग ऑफिसर को आवश्यक लॉजिस्टिक प्रदान करेंगे। सुविधा केंद्र प्रशिक्षण स्थल और रिटर्निंग अधिकारी के कार्यालय में स्थापित किए जावेंगे। उस जिले में शामिल प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र के लिए प्रशिक्षण केंद्र में एक सुविधा केंद्र स्थापित किया जाएगा। अन्य जिलों से निर्वाचन ड्यूटी पर आए मतदाताओं के लिए प्रशिक्षण स्थल पर एक अतिरिक्त सुविधा केंद्र उपलब्ध कराया जाएगा। आदर्श रूप से किसी जिले के असेंबली कंस्टिट्यूएंसीज सभी सुविधा केंद्र एक ही स्थान पर स्थित होने चाहिए। हालांकि यदि दूरी के कारण यह संभव नहीं है तो दूर दराज के क्षेत्र में स्थित असेंबली कंस्टिट्यूएंसी के लिए Facilitation सेंटर को असेंबली कंस्टिट्यूएंसी के मुख्यालय में प्रशिक्षण स्थल पर स्थापित किया जा सकता है। रिटर्निंग ऑफिसर के कार्यालय में एक और Facilitation सेंटर स्थापित किया जाएगा। मतदान दलों के अलावा निर्वाचन ड्यूटी पर तैनात निर्वाचक जैसे पुलिसकर्मी, वीडियोग्राफर, सफाईकर्मी और निर्वाचन ड्यूटी में लगे अन्य कर्मचारी इस Facilitation सेंटर पर अपना मत अंकित कर सकेंगे। रिटर्निंग अधिकारी के कार्यालय में सुविधा केंद्र सामान्य कार्यालय समय के दौरान पी माइनस थ्री दिवस से पी माइनस वन दिवस तक कार्य करेगा, जहां निर्वाचन ड्यूटी के लिए पुलिसकर्मियों की तैनाती पी माइनस थ्री दिवस से पहले की जाती है, वहां रिटर्निंग ऑफिसर निर्वाचन ड्यूटी पर तैनात पुलिसकर्मियों द्वारा डाक मतदान की सुविधा के लिए तदनुसार अपने कार्यालय में Facilitation सेंटर स्थापित कर सकते हैं। रिटर्निंग ऑफिसर Postal Ballot के संचालन के लिए ग्रुप बी या इससे ऊपर के स्तर के अधिकारी को सुविधा केंद्र का प्रभारी बना सकते हैं। इस अधिकारी को सुविधा केंद्र पर डाक मतपत्र के माध्यम से मतदान कराने में तीन अधिकारियों द्वारा सहायता प्रदान की जाएगी। रिटर्निंग ऑफिसर Facilitation सेंटर पर लॉजिस्टिक और समग्र Postal Ballot मतदान प्रक्रिया की निगरानी की जिम्मेदारी एक असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर को सौंप सकते हैं। प्रशिक्षण स्थल पर Facilitation सेंटर प्रशिक्षण समय के दौरान कार्य करेंगे। रिटर्निंग ऑफिसर के कार्यालय में सामान्य कार्यालय समय के दौरान पी माइनस थ्री दिवस से पी माइनस वन दिवस तक कार्य करेंगे। इस उद्देश्य के लिए नियुक्त असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर के माध्यम से रिटर्निंग ऑफिसर संबंधित फॉर्म, लिफाफे और अन्य संबंधित सामग्री के साथ निर्वाचन ड्यूटी पर निर्वाचकों की सूची के साथ Postal Ballot सुविधा केंद्रों में भेजेंगे।
यदि फैसिलिटेशन सेंटर Postal Ballot जारी करने वाले रिटर्निंग ऑफिसर के अधिकार क्षेत्र से बाहर है, लेकिन ज़िले के भीतर है, तो वह इसे जिला निर्वाचन अधिकारी के माध्यम से भेजने के बजाय सीधे सुविधा केंद्र के संबंधित असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर को भेजेंगे। रिटर्निंग ऑफिसर निर्वाचन ड्यूटी पर ऐसे सभी निर्वाचकों की क्रम संख्या, भाग संख्या और एसी संख्या युक्त रिकॉर्ड बनाए रखेंगे जिन्हें Postal Ballot जारी किया गया है। यदि अभ्यर्थी चाहें तो निर्वाचकों की यह सूची अभ्यर्थियों के साथ भी साझा की जा सकती है। हालाँकि सूची में जारी किए गए डाक मतपत्र का क्रमांक नहीं होना चाहिए। निर्वाचक को Postal Ballot और अन्य फॉर्म सौंपने से पहले सुनिश्चित करें कि फॉर्म थर्टीन बी विधिवत रूप से भरा हो। फॉर्म थर्टीन बी में Postal Ballot की क्रम संख्या भरने का कार्य रिटर्निंग ऑफिसर के कार्यालय के कर्मचारी को सौंपा जाना चाहिए। फैसिलिटेशन सेंटर में वोटिंग कंपार्टमेंट उसी तरह होंगे जैसे मतदान केंद्र में स्थापित किए जाते हैं। निर्वाचक सूची की प्रति, सभी आवश्यक प्रारूप, पेन, गोंद आदि की व्यवस्था फैसिलिटेशन सेंटर पर उपलब्ध कराई जाएगी। फॉर्म थर्टीन ए में निर्वाचक की घोषणा और हस्ताक्षर के सत्यापन के लिए ग्रुप ए या ग्रुप बी अधिकारी को फैसिलिटेशन सेंटर में ड्यूटी सौंपी जानी चाहिए। सत्यापित करने वाले अधिकारी को दिनांक के साथ पूर्ण हस्ताक्षर करना चाहिए और हाथ से लिखना चाहिए या अपना पदनाम और कार्यालय का पता दर्शाने वाली मोहर लगानी चाहिए। ड्यूटीज ऑफ पोलिंग ऑफिसर्स प्रथम मतदान अधिकारी। प्रथम मतदान अधिकारी रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा प्रदान की गई निर्वाचन ड्यूटी पर निर्वाचकों की सूची का प्रभारी और निर्वाचकों की पहचान के लिए जिम्मेदार होंगे। एपिक या अन्य किसी फ़ोटो पहचान पत्र के दस्तावेज़ के आधार पर निर्वाचकों की पहचान सत्यापित करेंगे और निर्धारित रजिस्टर में प्रत्येक निर्वाचक के हस्ताक्षर भी प्राप्त करेंगे। संबंधित रजिस्टर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। सेकंड पोलिंग ऑफिसर, द्वितीय मतदान अधिकारी अमिट स्याही के प्रभारी होंगे। निर्वाचक की पहचान के पश्चात रजिस्टर में निर्वाचक के हस्ताक्षर प्राप्त कर ऐसे निर्वाचक के बाएँ हाथ की तर्जनी में अमिट स्याही लगाएँगे। थर्ड पोलिंग ऑफिसर, तृतीय मतदान अधिकारी डाक मतपत्रों के प्रभारी होंगे और निर्वाचन ड्यूटी पर निर्वाचकों को डाक मतपत्र जारी करेंगे।
Sealing of registers of voter. मतदान समाप्त होने के बाद रजिस्टर को सील कर दिया जाना चाहिए और रूल 93 जो कि कंडक्शन ऑफ Election रूल 1961 का रूल 93 है, में उल्लिखित अन्य वैधानिक दस्तावेजों लिफाफों के साथ रखा जाना चाहिए। रजिस्टर की प्रति उन अभ्यर्थियों को दी जा सकती है जो इसके लिए अनुरोध करते हैं। Casting of Postal Ballot. डाक मतपत्र प्राप्त करने के बाद निर्वाचक मतदान प्रकोष्ठ में जाएंगे और अपनी पसंद को चिन्हित करेंगे। घोषणा प्रपत्र फॉर्म थर्टीन ए में Postal Ballot का क्रमांक यदि पहले से नहीं भरा गया है तो इसे भरेंगे व इनर एनवेलप फॉर्म थर्टीन बी पर भी Postal Ballot का क्रमांक लिखेंगे और इसी एनवेलप थर्टीन बी में बैलेट पेपर रखा जाना है। अब घोषणा और सीलबंद लिफाफा फॉर्म थर्टीन बी बाहरी लिफाफे फॉर्म थर्टीन सी में रखे जावेंगे। फॉर्म थर्टीन सी को भी सीलबंद करने के बाद उसे सुविधा केंद्र में रखे ड्रॉप बॉक्स में डाला जावेगा। डाक मतपत्र डालने के लिए शीर्ष पर एक छेद वाला बड़ा स्टील ट्रंक Facilitation Centre में रखा जाएगा। इसे संबंधित एआरओ के प्रभार में रखा जावेगा। Postal Ballot डालने से पहले खाली मतपेटी खोली जावेगी और सभी उपस्थित लोगों को दिखाई जावेगी। इसके पश्चात मतपेटी को Facilitation Centre के प्रभारी द्वारा सील किया जावेगा। सभी निर्वाचकों द्वारा अपना मत अंकित करने के बाद डाक मतपत्र वाले लिफाफे को असेंबली कंस्टिट्यूएंसी के अनुसार अलग-अलग किया जाएगा और संबंधित विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के रिटर्निंग अधिकारियों को भेजा जावेगा। प्रत्येक दिवस मतदान समाप्त होने के पश्चात Facilitation Centre से प्राप्त डाक मतपत्रों को एक बड़े सूती बैग में रखा जाएगा, जिसमें असेंबली कंस्टिट्यूएंसी का नाम, मतदान की दिनांक और डाले गए डाक मतपत्रों की संख्या बैग पर लिखी जावेगी। बैग को प्रत्येक दिवस रिटर्निंग ऑफिसर के पास जमा कराया जावेगा। अलग-अलग दिवसों पर सुविधा केंद्र के लिए अलग-अलग बैग होंगे। रिटर्निंग ऑफिसर उसे प्राप्त मतपत्रों की कुल संख्या का तिथिवार और फैसिलिटेशन सेंटरवार रिकॉर्ड बनाए रखेंगे। Information to representatives of the candidates of political parties. सभी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों को स्थल, कार्यक्रम और फैसिलिटेशन सेंटर के बारे में लिखित रूप से सूचित किया जावेगा। उन्हें फैसिलिटेशन सेंटर पर मतदान की प्रक्रिया देखने के लिए अपना रिप्रेजेंटेटिव भेजने की अनुमति होगी।
किसी भी व्यक्ति को मतदान प्रक्रिया में हस्तक्षेप करने की अनुमति नहीं दी जाएगी और किसी भी हस्तक्षेप की स्थिति में सुविधा केंद्र के प्रभारी ऐसे व्यक्ति को तुरंत परिसर छोड़ने का आदेश दे सकते हैं। Videography of the voting process. सुविधा केंद्रों पर मतदान की पूरी प्रक्रिया की वीडियोग्राफी की जावेगी, लेकिन मत की गोपनीयता बनाई रखी जावेगी। Collection ऑफ Postal Ballots. सभी डाक मतपत्र डाले जाने के बाद राजनीतिक दलों या अभ्यर्थियों के प्रतिनिधियों की उपस्थिति में Facilitation Centre के प्रभारी ड्रॉप बॉक्स खोलेंगे। सभी Postal Ballot को बॉक्स से बाहर निकाला जाएगा और खाली बॉक्स सभी उपस्थित व्यक्तियों को दिखाया जाएगा। प्रत्येक असेंबली कंस्टिट्यूएंसी या पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसी के लिए प्राप्त डाक मतपत्र लिफाफों की कुल संख्या निर्धारित प्रारूप में लिखी जावेगी। उपस्थित राजनीतिक दलों, अभ्यर्थियों के प्रतिनिधियों से हस्ताक्षर करने का अनुरोध किया जाएगा और उन्हें इस प्रारूप की प्रति भी दी जावेगी। प्रारूप वन यानी कि फॉर्मेट वन आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। असेंबली कंस्टिट्यूएंसी के लिए सभी Postal Ballot लिफाफे उस असेंबली कंस्टिट्यूएंसी के लिए बने एक बड़े लिफाफे या सूती बैग में रखे जाएंगे। इस लिफाफे या सूती बैग पर असेंबली कंस्टिट्यूएंसी का नंबर और नाम, Facilitation Centre का नाम, मतदान की दिनांक और उसमें मौजूद Postal Ballot यानी कि एनवलप थर्टीन सी की संख्या स्पष्ट रूप से लिखी जावेगी। इस बड़े लिफाफे या सूती बैग को प्रारूप एक की एक प्रति के साथ संबंधित असेंबली कंस्टिट्यूएंसी के रिटर्निंग अधिकारी को इस उद्देश्य के लिए नियुक्त एक विशेष दूत के माध्यम से भेजा जाएगा, जो उप तहसीलदार के स्तर से नीचे का ना हो। यह कार्य Facilitation Centre में मतदान के प्रत्येक दिवस किया जाएगा। फॉर्म थर्टीन सी और संबंधित कागजात वाले ऐसे सभी बड़े लिफाफे या सूती बैग संबंधित रिटर्निंग ऑफिसर के पास सुरक्षित रखे जावेंगे। Storage of polled Postal Ballots. संबंधित असेंबली कंस्टिट्यूएंसी के रिटर्निंग ऑफिसर डाक मतपत्र वाले लिफाफे को प्रारूप एक की प्रति के साथ विशेष रूप से इस उद्देश्य के लिए बनाए गए विशेष स्ट्रांग रूम में रखेंगे। रिटर्निंग ऑफिसर प्रारूप एक की प्रति जिला निर्वाचन अधिकारी को भेजेंगे। प्रारूप एक में दी गई जानकारी के आधार पर प्रत्येक जिले के जिला निर्वाचन अधिकारी अपने जिले के सुविधा केंद्रों में प्रत्येक दिवस सुविधा केंद्रों पर डाले गए Postal Ballot की जानकारी प्रारूप दो में तैयार करेंगे। यह सूची राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को भेजी जाएगी। फॉर्मेट टू आप स्क्रीन पर देख रहे हैं।
चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर पूरे राज्य की जानकारी को प्रारूप तीन में संकलित करेंगे और सभी Facilitation सेंटर पर Postal Ballot के पूरा होने के बाद आयोग को भेजेंगे। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर सभी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों को प्रारूप तीन में रिटर्न की एक प्रति भी देंगे। प्रारूप तीन आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ओरिएंटेशन ऑफ इलेक्टर्स। आयोग का निर्देश है कि Postal Ballot के माध्यम से मत अंकित करने की पूरी प्रक्रिया रिटर्निंग ऑफिसर या असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा सभी निर्वाचकों को अच्छी तरह से समझाई जाएगी ताकि उनके द्वारा मत अंकित करने में कोई त्रुटि ना हो। इस एजुकेशनल वीडियो में हमने डाक मतपत्र हेतु बनाए गए सुविधा केंद्र को समझा। यदि आपके कोई डाउट या क्लैरिफिकेशन है तो आप स्क्रीन पर दिख रहे मेल के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। रूल्स एंड रेगुलेशंस के दूसरे वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर दिख रही वेबसाइट पर विजिट करें। Thank you, धन्यवाद।